नवाज शरीफ को जिना हॉस्पिटल में दो घंटे से जायद गुजर गए किस कमरे में रखना है ताहाल फैसला ना हो सका नवाज शरीफ को मुख्तिस करदा तीन कमरे पसंद आए 1400 कमरों वाला हॉस्पिटल साविक वजिराजम को एक आँख न भाया सबसे पहले तीसरे फ्लोर पर काडिक वाट पर मुंतकिल किया फिर फर्स फ्लोर पर मुंतकिल कर दिया फिर कमरा नंबर पांट से काडिक सेजरी वापस लाया गया काडिक सेजरी वाट से भी मुतमें ना होने पर गायनी यूनिट टू में मुंतकिल किया बार बार कमरे की मुं पर इस्तिक्राइब कर दो पर पहुंचे नवाज शरीफ के कमरे को सब जिल करार देने का फैसला नवाज शरीफ के कमरे में लगाने के लिए एमस के कमरे से उतार ली गई नवाज शरीफ के तिबी माने के लिए प्रोफेसर आरिफ तजम्मूल की सर्वराही में छे रुकनी मैडिकल बोर्ड तश्कील बोर्ड में प्रोफेसर जुबैर अकरम, प्रोफेसर शिफिक चीमा, प्रोफेसर अबास रजा, प्रोफेसर शौकत और प्रोफेसर अश्रफ जि टेस्ट करने के बाद इलाज का फैसला करेंगे प्रिंस्पल जना हॉस्पिटल प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल नवाथ शरीफ को इंजियोग्राफी की जरूरत है उन्होंने हॉस्पिटल आने में शचाहट महसूस नहीं की जाती मौलच की गुफ्तगू टॉक्टर अदनाव शेहबाश शरीफ के जमानती मचलं के मंजोर इredictसाब आदालत की आदालती अमले को रोब्कार जारी करनी के हदायात रानामस पुबशर अकब बाल ने दो क्रोडके जमानती मचलं के जम्हिकराई थे शेहबाश शरीफ की आज लाहिए आमगत नवाश शरीफ और्पार्टी रहनुमाव से मुलाकाते करेंगे पैरस जाएं फर्स्ट क्लास टिकेट देंगे जायदात की निशान दही करें हम प्ली बार गेन कर लेंगे चौधरी बरादरान ने चेर्मेन नेप को पेश किस कर दी सान है साहिवाल में बड़ी पेशरफ्ट गोलियां CTD अहलकारों ने चलाई सबूत मिल गए डिजिटल वॉइस रेकार्ड की डिस्क तबदील के जाने का इनकिशाफ फ्रैंजिक महरीन ने डिस्क तबदील करने वाले का नाम बता दिया असली डिस्क आती तो मालूम हो जाता गोली चलाने का आउडर किस ने दिया जो MSG राइफलें बेजी गई वो भी तबदील थी फ्रैंजिक एज़नसी ने हत्मी रिपोर्ट मतलिका हुकाम को भेज दी आला अफसरान का पोली ग्राफिक टेस्ट कराने की तजवीज अप्चोर कंपनी केस अलीम खान के जिस्मानी रिमान में दस रोज की तवसी नेप के हवाले अलीम खान की एतसाब अदालत में दूसरी पेशी मुल्जिम नारोज के रिमान में कोई तावुन नहीं किया ने प्रॉसेक्यूटर इस्तिफा दिया वजीर नहीं रहे फिर भी कह रहे हैं कि तावन नहीं किया अदालत के रिमाक्स जायदात की खरीदो फरुख में डेड़ अरब का फर्क आ रहा है ने प्रॉसेक्यूटर के दलाईल 2018 तक पब्लिक आफिस होल्डर्स नहीं था 11 साल ये क्या करते रहे क्या पहले इनुने भंग पी रखी थी अब्दुलालीम खान अलिम खान की पेशी तरीक इंसाफ के कारकुनों का रश धकम पे पुलिस के साथ जड़प हाता पाई इहतसाफ बादलत के ज़द को भी पैदा लाना पड़ा सुरतिहाल कंट्रोल करने के लिए रेंजर्स तलब करना पड़ी कारकुनों ने अलिम खान की गारी को घेरे रखा अलिम खान के तमाम असास से डिकलियर है नैब ने जो बाते पहले दिन की नौरोज बात भी वही बाते कर रहा है पी टी आई रहनुमा शेब सदीकी की गुफ्तगू सूशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करने का मामला हैले कालिच में तालिम पर तशदुर्द इल्जाम जमीत पर लगया जमीत के कारकूनों ने मबयेणा त्वार पर तालिम उसमान को मारा पीता गंडू से सर पार दिया तालिब इलम की थाना मस्लिम टाउन में दर्खास जमियत ने इल्जाम की तरदीद कर दी साफ पानी को महफूस करने का केस पंजाब हुकुमत को फिर शिकस्त वाटर कमिशन तश्कील ना देने की इस्तदा मस्तरत वाटर एक्ट बन चुका कमिशन की जरूरत नहीं वकील पंजाब हुकुमत कमिशन बनाने में रोडे क्यूं अटका रही है दो हजार पच्चिस तक पानी का खतर नाख़त तक बहरान पैदा हो जाएगा जिस्टिस शाहिद करीम चीफ जिस्टिस शाइकोट सरदार चमीम खान का लहौर राइकोट बार की लाइबरेडी का दोरा चीफ जिस्टिस ने फीता काटा जजजिज और मुकला भी हमरा रिसाइकल प्लांट ना लगाने वाले सर्विस स्टेशन के खिलाफ घेरा तंक एलडिये ने सर्विस स्टेशन सील कर दिया जहर टाउन में बगएर नक्षा तामीर सर्विस स्टेशन मस्मार प्लाट नंबर 773 पर कायम तामिराद भी गिरा दी एफबी आर्किटेक्स चोरूं के खिलाफ कार्रवाईया निस्बत रोड पर अलेक्ट्रानिक्स कंपनी से सतर लाख रुपए की रेकवरी कर ली लेक्ट्रानिक्स के दफ्तर से लेप्टाप और दीगर रिकॉर्ट कब से मिलिया था तरकूं के तरक्याती कामों से घरूं की सता नीचे होने का मामला हाई कोट ने डेपटी कमिशनर सौले सईथ के खिलाफ तहीन अदालत के दर्खास में मुटा दी घरूं की सता नीचे होने के मामले पर कानून खामोश है डेपटी कमिशनर पियसल का जनून आनलाइन टिकेट्स की फरोखत जारी चंद घंटों में पांट सौ और हजार रॉपै वाली टिकेट्स फरोख ऑनलाइन वेब साइट पर सिर्फ दो और तिन हजार के टिकेट्स तस्याप टिकेट्स पच्चिस फरवरी से शहरों में काईम सेन्टर से और गालिब का कलाम आज भी अर्दू अदब पर गाले उनके अन्दाजे बया की चाव अर्दू अदब पर हमेशा महसूस की जाती रहेगी मिर्जा असदूला खान गालिब की 150 वी बरसी आम जिन्दगी में दूसरों से अलक थलक तो शायरी में भी उनका रास्ता जदा था